दोस्तों, मुझे काफ़ी सारा क्वेश्चन एक ही जैसा देखने को मिल रहा था कि सर मैंने अपने खरगोश को तरबूज खिला दिया था, जिसकी वजह से आज मेरा खरगोश मर गया। और एक भाई का क्वेश्चन है कि सर मैंने अपने खरगोश को सिर्फ खीरा खिलाया था, जिसकी वजह से वो रात में कई बार चिल्ला रहा था और थोड़ी देर बाद फिर से नॉर्मल हो जाता था और उसका लैट्रिन भी पतला हो गया है। तो गाइस आज हम लोग इस वीडियो में यही सब कुछ डिटेल में देखने और जानने वाले हैं कि गर्मी में पानी वाला फल फ्रूट ट्रीट हमें अपने खरगोश को खिलाना चाहिए या नहीं, और अगर खिलाना चाहिए तो कितनी मात्रा में, और क्या ये सब चीज़ें खरगोश के लिए सेफ है या अनसेफ। तो गाइस सब कुछ बहुत ही जेन्युइन और इजी तरीके से देखने और जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो में बिना स्किप किए हमारे साथ एंड तक। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं RK pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइज मैं rabbit से रिलेटेड वीडियोज ही बनाता हूं और आपको हमेशा यहां rabbit से रिलेटेड जेन्युइन कंटेंट ही देखने को मिलेगा। तो चलिए गाइज बिना देर किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं कि खरगोश का मेन डाइट क्या है। तो गाइज खरगोश का मेन डाइट 80% तक हरी घास और हे है और 20% तक फल फ्रूट ट्रीट और सब्जियां, साथ में पैलेट्स भी है। तो गाइस सबसे पहले हम जान लेते हैं कि कौन से पानी वाले फल सब्जियां हरी पत्तियां हमें अपने खरगोश को खिलाना सेफ है। तो गाइस हरी पत्तियों में आप अपने खरगोश को पत्ता गोभी, फूल गोभी के पत्ते, फूल गोभी नहीं सिर्फ पत्ते, हरी धनिया के पत्ते, मेथी के पत्ते, तुलसी के पत्ते, पुदीना के पत्ते, शलजम के पत्ते, चुकंदर के पत्ते, करेमुआ के पत्ते, पालक, मकई यानी भुट्टे के पत्ते, ऐसे ही तमाम प्रकार के पत्ते मौसम के हिसाब से जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप अपने खरगोश को खिला सकते हैं। और गाइस जब बात करते हैं कि पानी वाला फल और सब्जियों में क्या-क्या हमारे खरगोश के लिए सेफ है, तो गाइस आप तरबूज, खरबूज, खीरा, पंपकिन यानी कोहड़ा बीज निकाल कर और सेब, अंगूर, पपीता, आम, केला, गाजर, चुकंदर, शलजम, गांठ गोभी, शिमला मिर्च, ऐसे ही तमाम प्रकार के फल और सब्जियां भी आप अपने खरगोश को खिला सकते हैं, जो भी आपका rabbit खाना पसंद करता हो। लेकिन गाइस ये पानी वाला फल और सब्जियां, हरी पत्तियां वगैरह आपको अपने खरगोश को 20% में ही देना है। इसमें से अगर एक भी चीज़, चाहे वो गाजर हो, पपीता हो, खीरा हो, तरबूज या फिर खरबूज, ऐसी कोई भी चीज़ फल सब्जी अगर आप अपने खरगोश को पूरे दिन बार बार खिलाते हैं तो ऐसे खिलाना आपके खरगोश के लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं है। एक ही चीज़ बार बार और बहुत ज़्यादा खा लेने पर आपके खरगोश के हाजमे का इशू आ सकता है, उसे गैस की भी प्रॉब्लम हो सकती है, उसके पेट में मरोड़े वगैरह होने लग जाएंगे, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा दर्द होने पर खरगोश चीखेगा, चिल्लाएगा। क्योंकि गाय नॉर्मल होने पर खरगोश कभी भी चीखते या चिल्लाते नहीं हैं और ऐसे में उनकी जान भी जा सकती है। इसलिए गाइस आपको हमेशा अपने खरगोश को 80% तक हरी घास और हे यानी सूखी घास ही देना है और 20% में आपको पैलेट्स, पानी वाला फल, सब्जियां और हरी पत्तियां वगैरह ये सब चीज़ें बदल बदल कर और लिटिल अमाउंट में ही अपने खरगोश को देना है, जिससे आपका खरगोश ये सब चीज़ें खाकर सेफ रहे, सिक्योर रहे और उसे कोई हेल्थ प्रॉब्लम ना हो।
तो गाइज मुझे लगता है कि अब आपके सारे कमेंट का रिप्लाई आपको मिल गया होगा, क्योंकि गाइज चाहे तरबूज हो, खरबूज हो, खीरा हो या फिर अंगूर, अगर आप बहुत ज़्यादा अपने खरगोश को खिला देते हैं तब उसे प्रॉब्लम हो जाएगी या प्रॉब्लम हो सकती है। तो गाइज मुझे लगता है कि अब आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। और गाइज rabbit से रिलेटेड किसी भी अन्य जानकारी के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने की और आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो गाइज I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। आपके यार दोस्तों के पास भी rabbit है तो उन्हें भी शेयर कीजिए, जिससे ये जानकारी उनको भी मिल सके। तो चलिए गाइज मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक आप अपने पेट rabbit के साथ स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखिए, हमारे चैनल से जुड़े रहिए। हम आपके लिए ऐसे ही हेल्पफुल, जेन्युइन और नॉलेजेबल वीडियोज लेकर आते रहेंगे। आपको स्क्रीन पर दो वीडियोज शो हो रहा है, देख लीजिए, हो सकता है इन वीडियोज से आपकी कोई हेल्प ही हो जाए। जय हिंद।